आइए फ्रेंड्स समझते हैं जीवन के फोर सी क्या होते हैं। जीवन के फोर सी क्या होते हैं। तो सबसे पहला सी होता है क्रिएशन ऑफ इनकम यानी कमाई। दूसरा सी होता है कंजम्पशन ऑफ इनकम यानी खर्चा। तीसरा सी है कन्वर्शन ऑफ इनकम यानी निवेश। चौथा सी है कंटिन्यूशन ऑफ इनकम यानी कैश फ्लो, लगातार इनकम बढ़ते रहना। अभी क्या होता है कि पहला सी हर एक की लाइफ में होता है क्रिएशन ऑफ इनकम, यानी हर कोई क्रिएशन ऑफ इनकम करता है, कमाई करता है। समझो हर कोई इनकम करता है हंड्रेड परसेंट, किसी का दस हज़ार है, पचास हज़ार है, साठ हज़ार है, एक लाख है, यानी ये उसकी हंड्रेड परसेंट इनकम हो गई। उसमें से वो क्या करता है, कंजम्पशन यानी खर्चा करता है, उसमें से नाइन्टी परसेंट वो करता है खर्चा, कोई भी व्यक्ति। आजकल तो होता है कि हंड्रेड परसेंट भी खर्चा हो जाता है और लोगों को बचाने का मौका नहीं मिलता है। तो तीसरा सी होता है कन्वर्शन यानी निवेश, इनकम का निवेश करना। तो नौ नब्बे परसेंट खर्च करने के बाद दस टक्का ही जो इनकम है निवेश कर पाते हैं, कहीं इन्वेस्ट कर पाते हैं, यानी उस रुपए का कन्वर्शन कर पाते हैं इनकम का। और ज़ीरो परसेंट बचता है आगे के ग्रोथ के लिए। फॉर एग्जांपल, एक जॉब वाला व्यक्ति एक तारीख को उसके हाथ में पगार आया, तीस तारीख को पगार ख़त्म हो जाता है, अगला महीना फिर से ज़ीरो रुपीज़ से स्टार्ट होता है। ओके, तो रेगुलर लोगों की लाइफ, सेल्फ एम्प्लॉयड और एम्प्लॉयड लोगों की लाइफ ऐसी होती है कि मंथ एंड में फिर से नेक्स्ट मंथ जाता होता है वो ज़ीरो इनकम से स्टार्ट होता है। यानी फॉर एग्जांपल अगर आज उनके सैलरी हुई, हाथ में पचास हज़ार आए, तीस तारीख को पचास हज़ार नहीं होते, ख़त्म हो जाते हैं, कंजम्पशन ऑफ इनकम में चले गए। अगला महीने की एक तारीख फिर से ज़ीरो रुपीज़ से स्टार्ट होती है, ना कि अगला महीना फिफ्टी थाउजेंड से नहीं स्टार्ट होता है। अगला महीना फिफ्टी थाउजेंड से नहीं स्टार्ट हुआ, उनकी इनकम ज़ीरो से स्टार्ट हुई फिर से। तो अगर देखिए कि ये पहला सी है क्रिएशन ऑफ इनकम। अगर कोई आपत्ति आती है, समझो कोई व्यक्ति बीमार हो गया, कोई व्यक्ति बीमार हुआ, या किसी का जॉब चला गया, जॉब कट ऑफ हो गया, या फिर कोई रिटायर हो गया, किसी का रिटायरमेंट हो गया, तो क्या हो जाता है कि ये कमाई जो है क्रिएशन ऑफ इनकम क्या हो जाती है, हंड्रेड परसेंट से सीधा क्या हो गया, ज़ीरो हो गया। क्या हो गया, ज़ीरो। क्रिएशन ऑफ इनकम तब क्या हो गई, ज़ीरो परसेंट हो गई, इनकम रुक गया। लेकिन मुझे बताइए कंजम्पशन ऑफ कंजम्पशन जो है, खर्चा है, वो क्या ज़ीरो परसेंट हुआ क्या? नहीं, वो रहने वाला है नाइन्टी परसेंट ही। कंजम्पशन ऑफ इनकम कितना रहेगा, नाइन्टी परसेंट ही, यानी खर्चा चलता रहेगा, खर्चे को बंद नहीं कर सकते हैं। तो इससे वो बंदा और कर्जे में जा सकता है। तो ये सिचुएशन आ जाती है।
फिर कन्वर्शन यानी निवेश का तो भूल ही जाओ, कंटिन्यूशन इनकम तो होता ही नहीं है। तो अगर किसी का ऐसे हादसे हो जाए, बीमार हो जाए, जॉब चली जाए या रिटायरमेंट आ जाए या और कुछ आपत्ति आ जाए और क्रिएशन ऑफ इनकम एकदम ज़ीरो हो गया, तो लाइफ में क्या करेंगे? तो इसीलिए क्या है कि अपने लाइफ में ये 4 C जिसको बोलते हैं कंटिन्यूएशन ऑफ इनकम, लगातार बढ़त मिलते रहना इनकम की, क्लैश कैश फ्लो होते रहना, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। और ये कब होता है? ये जब होता है कि हम लोगों के साथ काम करते हैं। जब हम होता है लोगों के साथ काम करते हैं, यानी एक टीम बना के काम करते हैं, टीम वर्क करते हैं। और ये सब हो पाता है नेटवर्क मार्केटिंग या मल्टी लेवल मार्केटिंग में या डायरेक्ट सेलिंग में ये पॉसिबल है। इसमें आपके साथ लगातार कंटिन्यूशन इनकम जारी रहता है क्योंकि आप लोगों के साथ काम कर रहे हैं, आपके टीम में नए लोग आते रहते हैं, इसलिए कैश फ्लो चलते रहता है, आपकी लगातार इनकम आते रहती है। इस सिचुएशन में फर्स्ट सी जॉब, रिटायरमेंट ये सब में ज़ीरो क्यों हो जाता है? क्योंकि वो बंदा अकेला काम कर रहा था लाइफ लॉन्ग। लाइफ लॉन्ग क्या कर रहा था? अकेला काम करना था, कर रहा था, इसलिए उसके लाइफ में कंटिन्यूशन ऑफ इनकम नहीं रहा। इसलिए अपने लाइफ में अगर हमको कंटिन्यूशन ऑफ इनकम चाहिए तो हमने क्या करना चाहिए? नेटवर्क मार्केटिंग करना चाहिए, डायरेक्ट सेलिंग करना चाहिए, जिससे अपने लाइफ में रहेगा कंटिन्यूएशन ऑफ इनकम, जिससे ये कंटिन्यूएशन ऑफ इनकम ज़ीरो नहीं रहेगा, hundred percent continuation of income हमारे लाइफ में आते रहेगा। Thank you friends.